हेलो एबरीवान, टेरट विद एम सिंग में मैं अपने सबी विवर्स का बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ, हमेशा की तरह, मौर्निंग में मैं आ गई हूँ, आपके पार्टनर्स की करेंट एनरजी और उनका नेक्स्ट आक्शन आपकी तरफ क्या होगा, ये हम देखने की कोशिश करेंगे, सो मेजर अरकाना से मैं लोगी क्योंकि आप में से कई लोगों ने मुझे रिक्वेस्ट किया है कि मैम आप मौर्निंग रिडिंग में मेजर अरकाना इंक्लूड किया कीजे, सो आप लोगों की बात सराखों पर, सो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या ए हैं five cards first card we have the emperor अब emperor आये हैं तो chances हैं कि एंप्रेस भी आएंगे क्योंकि इनकी जोड़ी वड़ी तगड़ी है चैरिट वेल ओफ फॉर्चून दे वर्ड वन मोर कार्ड वन मोर कार्ड एंजल्स टावर बॉटम से हैं we have temperance यहां पर ऐसा लग रहा है कि आप में से बहुत सारे लोगों के partners का ego खतम होने वाला है किसे situation में अगर वो बहुत egoistic behave कर रही थी या कर रहे थे या उनको जिस बात का ego था वो टूटने वाला है या कुछ लोगों के partners की family या parents के साथ किसी तरह का argument हो सकता है या कोई ऐसी situation create हो सकती है जिसके बाद कुछ major shifts होंगे उनकी energy में कुछ बड़ा बदलाओ होगा major change की energy है wheel of fortune with the world ये दोनों cards बता रहे हैं कि कुछ major change आपके partner के life में आने वाली है उनके एक decision से एक decision से one decision कोई बड़ा change उनकी life में लेकर आएगा और वो change जो है वो balancing की energy में आएगा शिव शक्ती balance होगा masculine energy balance होगा masculine and feminine both masculine की energy में masculine और feminine energy balance होगी so let's clarify all the cards first थोड़ी अलग energy है आज बहुत different energy है और देखते हैं clarify करेंगे सब कुछ clear हो जाएगा यहाँ पे जो signs हैं वो हैं Aries, Cancer, Taurus, Sagittarius, Capricorn, Pisces please guide कर angels, major sign बताईए मैंने अभी minor arcana से सारी signs आएगी तो यह मत लिखिएगा कि ma'am मेरी sign नहीं आई, ऐसा नहीं है, reading all signs के लिए होती है please guide कर angels, clarify करें इन cards को, क्यों आए है ऐसे cards आपके partners की current energy में emperor क्यों आए है देखिए सबसे पहले एक एक करके बताऊंगी सबसे पहले उनके लिए बताऊंगी जो already married है अपने husband या अपनी wife को लेकर ये reading देख रहे हैं तो यहाँ पर मैं बता दूँ हो सकता है आप दोनों के बीच में किसी third person या family का ही कोई member हो जिसकी वज़े से आप दोनों के relationship में बहुत problem आई हो यहाँ पर अगर आप दोनों separation में है या आप दोनों में कुछ बहस चल रही है husband wife के बीच में तो आपके husband या आपकी wife आपको बहुत spy करते वे नजर आ रहे हैं और किसी तरह का gesture आपकी तरफ हो सकता है उनकी तरफ से अगर parents की वज़े से separation आया है तो भी किसी third party की वज़े से separation आया है तो भी यह आपकी तरफ किसी तरह का gesture जरूर से देंगी या देंगी second situation उन लोगों की है जिनके life में आपके partner के parents अगर agree नहीं कर रहे थे इस relationship के लिए तो आपके partner उन्हें मनाने में कामयाब होते हुए नजर आ रहे हैं कुछ ऐसे situation होगी जिसके बाद या तो आपके partner उन्हें मना लेंगे या फिर आपके तरफ बढ़ेंगे for love marriage कुछ इस तरह की energy है लेकिन शादी जुरूर होगी क्योंकि ये gesture आपको देना चाहते हैं और third situation यहाँ पर है कुछ लोगों के partner अगर ego की वज़े से separation में थे या आपसे बात नहीं कर रहे थे कोई problem नहीं है फिर भी या आपसे बात नहीं कर रहे थे या कर रही थी तो इनका ego side पे रखके ये आपकी तरफ communication का हाथ बढ़ाएंगे या बढ़ाएंगी आपकी तरफ message आ सकता है कुछ न कुछ यहाँ पर energy ego को तोड़ कर आपकी तरफ बढ़ेंगे मतलब ego से आगे बढ़ेंगे कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ego की चलते सोचते हैं कि नहीं मैं क्यूं करूं वही करेगी या वही करेगा हर बार वही करता है हर बार वही जुकता है या वही जुकती है मैं क्यों जुकूं तो इस बार ये जुकेंगे या जुकेंगी क्योंकि इस बार आप balanced में है chariot की energy क्यों आई है chariot के लिए आया है the star queen of swords the moon knight of pentacles अगर आप मेंसे कई लोगों के पार्टनर थर्ड पार्टी सिचुवेशन में हैं या थे तो वहां से निकल कर आपकी तरफ बढ़ेंगे डिशिजन लेंगे दो मेंसे एक सिचुवेशन को चूज करने का अगर आपके पार्टनर एक्सप्रेस नहीं कर रहे थे अपने दिल की बाते हैं अपने इमोशन अपनी फीलिंग्स अगर रेजिस्ट कर रहे थे तो यह आपको सब कुछ खुलकर ओपन अप होकर बताएंगे कि इनके लाइफ में क्या है आपकी वैल्यू क्या है आपकी वर्थ क्या है और अगर आपके पार्टनर स कमिटमेंट से भाग रहे थे या बहुत स्लो थे कमिटमेंट देने में तो यहाँ पर एक क्वेक डिशिजन होगा तो यह एनरजी यहाँ से निकल कर आई है चेरिट के बाद है Wheel of Fortune, क्यों आया है Wheel of Fortune एक card कहां गया Hermit का card है और कोई card है Hermit Temperance The Emperor Ace of Wands King of Swords High Priestess and Knight of Cups यहां पर बहुत powerful energy है Wheel of Fortune अगर आप में से बहुत सारे लोगों के partner किसी karma cycle में है तो या तो वो karma cycle balance होगी अगर Emperor है जैसे parents के साथ अगर balance create करते हैं तो good अगर parents allow करते हैं for new beginning अगर parents allow नहीं करते हैं तो भी ये new beginning होगी आपके partner cut off करेंगे कुछ situations को अगर कोई third party है कोई भी third party है तो ये उससे बाहर निकल कर आपके साथ आगे बढ़ेंगे new beginning की energy है balance create होगा temperance की energy है same energy है तो यहां पर balance create करने के लिए ये जरूरी है ये change जरूरी है the word और tower तब आएगा जब ये agree नहीं करेंगे जिनके life में ये चीज़ें agree नहीं होंगी peacefully solve नहीं होंगी उनके life में ये tower moment आएगा the word का card क्यों आया है magician and wheel of fortune yes जिनके partner या जिनके partner की family agree नहीं करेगी उनके partners manifest कर रहे हैं to take a leap of faith वो कुछ ऐसा decision लेंगे जो सब कुछ change कर देगा आपकी तरफ positive होगा लेकिन उनके अपनों की तरफ कुछ negative action हो सकता है tower क्यों आया है tower moment आएगा devil energy जो भी कार्मिक होंगे वहाँ पर tower moment आएगा जो भी negative energy है devil energy है जो भी रोकने की कोशिश कर रही है किसी divine union को वहाँ tower moment आजाएगा dear यह बहुत powerful energy है major arcana को दो major arcana ने clear किया है the world को भी दो major arcana ने clear किया है last temperance temperance का card क्यों आया है angels आपके partner self love की energy में आएगे खुद के लिए खड़े होंगे खुद के लिए stand लेंगे खुद में आप भी आते हैं अगर आपको लेकर कोई आपको बेज़ती कर रहा है या आपको लेकर कोई agree नहीं कर रहा है या आपको लेकर या action नहीं ले पा रहे थे या नहीं ले पा रही थी तो ये independent होकर balance की energy में stand लेंगे आपके लिए इस relationship के लिए balance होगी situations तो ये निकल कर आया है major arcana से अब हम देखेंगे आपकी तरफ next action क्या हो सकता है collective level पे जादतर लोगों की life में next action क्या होने वाला है angels please guide करें next action मेरे viewers की तरफ उनके person का next action क्या होने वाला है nine of pentacles with celebration bottom of the deck is seven of wands seven से start हुआ है seven पे घतम हुआ है again chariot is seven number तो triple seven की energy है seven is very important guys within seven minutes within seven hours कुछ लोगों की life में within seven days कुछ powerful decisions होंगे okay आपके partner plan कर रहे है to take up proper action देखिए current energy से भी chariot आया था और next action में भी chariot आया है powerful decision होगा success की तरफ आपकी तरफ बढ़ेंगे stand लेंगे आपके लिए इस relationship के लिए अभी मैंने temperance को clarify किया था मैंने कहा आप से कि वो balance करेंगे independent होकर decision लेंगे और यहाँ पर वही चीज निकल कर आई है so let's clarify some cards सारे cards clarify नहीं करूंगी let's clarify conflict and defeat conflict and defeat क्यों आया है third party से या जिससे डरते थे वहाँ पर major conflicts हो सकती है sometimes इन्हें ये भी हो सकता है कि इन्हें ऐसा लगे कि शायद ही आपको खोदेंगे या शायद इस relationship पर ये action नहीं ले पाएंगे लेकिन उसके बाद ये powerful decision लेंगे जो कि tower moment लेकर आएगा इनकी family या जो भी third party situation है क्योंकि ये एकदम mood बना चुके हैं कि इन्हें success चाहिए आपके साथ ही चाहिए चाहिए आपकी partner female हो male हो वो stand लेंगी आपकी तरफ action लेंगी आपकी तरफ और उसके लिए proper planning ये कर रही है या कर रहे है क्या planning हो रही है planning हो रही है कि अब नहीं भागना है अब आर्या पार करना है wheel of fortune with death transformation major changes है so कुछ न कुछ situation पूरी तरफ से end होगी again number seven chariot क्यों आया है third party से निकलने का decision लेंगे आपके partners impress, emotional, withdrawal, waiting जिसका आप बहुत time से wait कर रहे है even आपके partners भी बहुत time से wait कर रहे है stand your ground क्यों आया है one one की energy है commitment की energy है एक solid commitment आपको देना चाहते है या देना चाहती है जिसके लिए जो भी blockages है उसे heal करेंगे वहाँ से निकलेंगे success की energy क्यों आई है success के लिए बड़े सारे cards आ गए है throat chakra, fulfillment of wishes, sacrifice, options, harofant, obstacles बहुत महनत करेंगे इस success को अचीव करने के लिए अपनी wish की तरफ बढ़ने के लिए इन्हें बहुत situations से लड़ना पड़ेगा बहुत obstacles हैं आप दोनों के बीच में इन्होंने बहुत sacrifice किया है आपको बट अब ये sacrifice नहीं करना चाहते अब वो sacrifice होंगे जो karmics होंगे जो भी इनके life में trigger दे रहे हैं या दे रही हैं उन situations की ending होगी so आने वाले 7 hours या 7 days आप में से बहुत सारे लोगों के partners आपकी तरफ return आने वाले हैं और इस बार जब वो return आएंगे तो वो on and off वाले के लिए नहीं आएंगे एक proper decision के साथ आते हुए नजर आ रहे हैं so let's check angel guidance for you all please guide कर angels मेरे viewers के लिए क्या guidance है मेरे viewers के लिए क्या guidance है हो सके तो लिख कर affirmations use करें ताकि आपके partners को भी blessing मिले और आपके relationship में smoothness आए boundaries आपके partner cut off करेंगे जो भी situations boundary create कर रही है आपकी तरफ आने से रोक रही है उन situations को cut off करेंगे आपके partners आपको भी boundary set करनी है आपको भी अपने life में कुछ situations में clear रहना है anytime आपको अगर कुछ situations को cut off करना पड़े तो आपको cut off करना पड़ेगा especially related with karmics prosperity की energy है आपके life में abundance आने वाली है आपका love manifest होने वाला है बहुत सारे लोगों के life में growth, prosperity, unions की energy है and the last guidance we have is stability prosperity and stability दोनों आने वाला है guys so तयार रहिए positive रहिए हो सके तो अपने imagination में अच्छा सोचिए इस वक्त क्योंकि इस वक्त आपके partners कुछ अच्छा करने वाले है summer की भी energy है उजाला आने वाला है आपके life में बहुत जल्द so ये थी आज की reading hope आपको इस reading से guidance मिले और अगर आने वाले 7 hours 7 days के अंदर ये reading आपसे resonate करती है तो जरूर सी inform कीजेगा comment section में thank you so much take care of yourself bye bye